नमस्कार दोस्तों, मैं आदित्या, आदी टेक जोन में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बताने वाला हूँ वाटसप पे आने वाले कुछ निव फीचर्स के वारे में तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखें दोस्तों, वाटसप पे आने वाले नए फीचर्स में से एक है क्लिक टू चैट जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि वाटसप पे आप उन लोगों को मैसेज कर सकते हैं जिनका नंबर आपके फोन पे सेव होता है अब आप जब तक किसी नंबर को अपने फोन पे सेव नहीं करते हो तो वाटसप पे आपके सो नहीं करता है बट यह click to chat का जो new feature आ रहा है इसके अंतरगात आप उन सभी लोगों को message कर सकते हो जिनका number आपके phone पे save ना हो या फिर आप save ना करना चाहते हो आपके लिए unnecessary number है तो आप उन सभी number को message कर सकते हो या फिर उन्हें कुछ send करना हो documents, photos तो आप उसे send भी कर सकते हो बट आपके number save करने की जवरत नहीं होगी तो यह एक बहुत अच्छा feature है तो दोस्तों WhatsApp पे आने वाले दूसरे new feature का नाम है Link instantly with Facebook यह feature WhatsApp का कम Facebook का ज़्यादा है बट WhatsApp की parent company Facebook ही है तो Facebook अपने beta users को एक new feature दे रहा है जिसके जरीए आप Facebook से कोई भी चीज direct WhatsApp पे किसी person को आप share कर सकते हो जैसे पहले होता था कि Facebook जरीए अगर आप कुछ share कर रहे हो तो आप अपने timeline पे share कर सकते थे या messenger पे किसी को send कर सकते थे बट इस new feature के थ्रूँ आप Facebook से किसी भी चीज को WhatsApp पे किसी भी person को share कर सकते हो directly तो यह भी एक अच्छा feature दोस्तों WhatsApp पे आने वाले थर्ड नीव feature का नाम है group audio calls यह feature iOS devices के लिए है जरीए आप group audio calls कर सकते हो जैसे अभी आपने phone पे conference call करते हो वैसा है same feature WhatsApp पे बहुत जल्द आने वाला है और Android device के लिए new feature आने वाला है Gmail पे कोई भी mails delete करते हो तो वहां पे mark करने का option होता है mark as read mails या फिर unread mails तो वैसा ही feature WhatsApp पे आने वाला है जिसके जरी आपने जिन messages को read कर लिए अगर उनको delete करना हो तो आप mark करके delete कर सकते हो जो messages आप नहीं पढ़ना चाहते हो उनको mark as unread करके ऐसे separately un messages को delete कर सकते हो तो यह भी feature बहुत अच्छा है दोस्तो WhatsApp पे आने वाला media है उनको आप gallery में अपना show करवाना चाहते हो या नहीं करवाना चाहते हो यह जो फीचर है यह आई-च डिवाइस में आ चुका है बट Android में आने वाला है और यह first Android बीटा वर्जन में आएगा तो जो Android बीटा वर्जन यूज करते हैं उनके पास यह feature बहुत जल्द आने वाला है तो दोस्तों यह थे WhatsApp पे आने वाले कुछ new features आसा करता हूं आपको यह information अच्छी लगी हो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीड वीडियो अपलोड करूं और तो आपको notification मिल जाए वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में